मैं आपके सम्मुख एक नई जानकारी लेकर आई हूं कि हस्त मुद्राएं, कि हस्त मुद्राएं क्या होती हैं। जब हम अपने अंगूठे को, अपनी उंगलियों को एक दूसरे के साथ मिलाते हैं या दबाते हैं तो अलग-अलग तरह की मुद्राएं बन जाती हैं। 80% लोगों के जो बीमारियां हैं वो अलग-अलग मुद्राएं करने से ठीक हो जाती हैं। और आज मैं आपको बताऊंगी कि जो हमारा शरीर है वो पांच तत्वों से बना हुआ है और ये पांच तत्व कहाँ पर विराजित हैं? हमारे हाथों की उंगलियों में और अंगूठे में। सबसे पहले आता है हमारा अंगूठा, जिसको हम बोलते हैं अग्नि तत्व, और इसका रंग कौन सा होता है? रेड। उसके बाद आती है हमारी फर्स्ट फिंगर, जिसको हम बोलते हैं तर्जनी उंगली या इंडेक्स फिंगर, और इसका तत्व है वायु तत्व, और इसका कलर कौन सा है? ग्रीन, हरा रंग। उसके बाद है सबसे लंबी वाली हमारी फिंगर, जो सबसे लंबी फिंगर है, ये आकाश मुद्रा को रिप्रेजेंट करती है और इसका रंग है नीला। इसको मिडल फिंगर कहते हैं और माध्यमिका फिंगर भी बोलते हैं, उंगली बोलते हैं। उसके बाद है लंबी उंगली से थोड़ी सी छोटी वाली फिंगर है, जिसको हम बोलते हैं रिंग फिंगर या अनामिका फिंगर। ये पृथ्वी तत्व को रिप्रेजेंट करती है और इसका कलर है पीला, येलो। और उसके बाद है हमारी सबसे छोटी वाली फिंगर, जिसको रिप्रेजेंट करती है जल तत्व को, जिसको हम सबसे छोटी उंगली या पिंकी उंगली कहते हैं। ये सारे तत्व में जब इम्बैलेंस हो जाता है तब हमारा शरीर क्या हो जाता है? रोगग्रस्त हो जाता है। इनको बैलेंस करने के लिए हम अलग-अलग तरह की मुद्राएं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताएंगे। वीडियो देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद। धन्यवाद।